नमस्कार, मैं हूं प्रज्ञा, Bihari news में आपका स्वागत है। खबरों की ओर बढ़ने से पहले एक नजर सुर्खियों पर। Bihar में अब डिजिटल हिसाब किताब से होगा शिक्षकों का प्रमोशन व तबादला। टमाटर की कीमत को लेकर सहकारिता विभाग एक्शन में। तमिलनाडु से Bihar पहुंचा Manish Kashyap. पुलिस की शिकायत पहुंची सीएम नीतीश के जनता दरबार में। आज है Deepak chahar का जन्मदिन, डेब्यू में आठ विकेट लेकर मचाया था गदर। इसके साथ ही बढ़ते हैं शाम तक की बड़ी खबरों की ओर विस्तार से। Bihar में अब डिजिटल हिसाब किताब से होगा शिक्षकों का प्रमोशन व तबादला। आने वाले समय में Bihar के सरकारी स्कूलों में पढ़ाने वाले शिक्षकों का प्रमोशन व ट्रांसफर आदि के लिए अलग से आवेदन न करना पड़े और न ही नियोजन इकाई से इसकी जानकारी तलब करना पड़े। इसके लिए शिक्षा विभाग की ओर से सभी शिक्षकों के प्रोफाइल को तैयार करवाया जा रहा है, जिसमें उनकी शैक्षणिक योग्यता, ट्रेनिंग, सेवा पुस्तिका, प्रमोशन, आधार कार्ड और ट्रांसफर आदि समेत अन्य महत्वपूर्ण जानकारियां शामिल रहेंगी। मालूम हो कि ऐसा करने पर केवल एक क्लिक से विभाग को शिक्षक से जुड़ी सारी जानकारी मिल जाएगी। हालांकि सरकार को अभी इस पर औपचारिक तौर पर निर्णय लेना बाकी है कि शिक्षकों की प्रोफाइल से जुड़ी जानकारियां का उपयोग कैसे किया जाना है। बता दें कि इस प्रोफाइल का सबसे पहला उपयोग शिक्षकों की हाजिरी में होगा। मालूम हो कि शिक्षकों को खुद अपनी प्रोफाइल ई शिक्षा कोष पर अपडेट करनी है। अब Ganga की आकृति, गहराई, दिशा व धाराओं का होगा hydrographic survey. कोलकाता की सोफिया जियोलॉजिकल प्राइवेट लिमिटेड के द्वारा राष्ट्रीय जलमार्ग संख्या एक में शामिल उत्तर प्रदेश के प्रयागराज, वाराणसी, Bihar के बक्सर के रास्ते पटना, मुंगेर, सुल्तानगंज, भागलपुर, कहलगांव होते हुए झारखंड के साहिबगंज और बंगाल के फरक्का तक Ganga नदी की गहराई का हाइड्रोक्लोरिक सर्वे किया जाएगा। बता दें कि सोफिया जियोलॉजिकल प्राइवेट लिमिटेड को यह जिम्मेदारी भारतीय अंतर्देशीय जलमार्ग प्राधिकरण के द्वारा दी गई है। मालूम हो कि फिलहाल एजेंसी के द्वारा भागलपुर क्षेत्र में सर्वे का काम शुरू कर दिया गया है। इस सर्वे के दौरान नदी की गहराई, आकृति, तल, दिशा, धाराओं, नदी में ज्वारों का समय व परिमाण का आकलन किया जा रहा। बता दें कि सर्वे से पांच फायदे होने वाले हैं, जिनमें नदी की गहराई के हिसाब से क्षमता वाले कार्गो के परिचालन की अनुमति मिलेगी। Ganga विलास क्रूज समेत अन्य के परिचालन का लाइसेंस देने में सर्वे रिपोर्ट आधार होगी। Ganga के फैलाव व उसके सिकुड़न की जानकारी मिलेगी। Ganga की नई धारा और फैलाव वाले एरिया की जानकारी मिलेगी और फरक्का बैराज के पास Ganga के बहाव व गाद की भी जानकारी मिल सकेगी। BPSC उनहत्तरवीं प्रारंभिक परीक्षा की आवेदन तिथि बढ़ी। अगर आप भी उनमें से हैं जो BPSC उनहत्तरवीं की प्रारंभिक परीक्षा में शामिल होना चाहते हैं लेकिन किसी कारण आवेदन नहीं कर पाए हैं तो आपके पास आवेदन करने का आखिरी मौका है। बता दें कि BPSC उनहत्तरवीं प्रारंभिक परीक्षा के लिए आवेदन करने की तिथि को विस्तारित कर दिया गया है, जिसके तहत अब अभ्यर्थी विलंब शुल्क के साथ सात अगस्त यानी कि आज से लेकर नौ अगस्त दो हज़ार तेईस तक अपना आवेदन कर सकते हैं। आवेदन करने के लिए अभ्यर्थी को BPSC की आधिकारिक वेबसाइट bpsc.bih.nic.in bpsc.nic.in पर जाना होगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि यह पहली परीक्षा होगी जिसमें समान प्रकृति की कई परीक्षाएं एक साथ ली जाएंगी, जिनमें उनहत्तरवीं संयुक्त प्रतियोगिता परीक्षा, वित्तीय प्रशासनिक पदाधिकारी, बाल विकास परियोजना पदाधिकारी और पुलिस उपाधीक्षक तकनीकी शामिल है। तमिलनाडु से Bihar पहुंचा Manish Kashyap. Manish Kashyap Bihar पहुंच चुका है। दरअसल तमिलनाडु के मदुरई जेल से कड़ी सुरक्षा के बीच Manish Kashyap को Bihar लाया गया। बता दें कि Manish Kashyap को मार्च में पुलिस तमिलनाडु लेकर गई थी। मालूम हो कि Manish Kashyap का बेतिया स्टेशन पर फूल बरसाकर स्वागत किया गया। Manish Kashyap को देखने के लिए बड़ी तादाद में उनके समर्थक व परिजन बेतिया में जुटे थे, जिसमें उनकी मां और उनके अन्य परिजन भी शामिल थे। इस दौरान Manish Kashyap के समर्थन में उनके नाम के नारे लगते रहे। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि आज Manish Kashyap बेतिया कोर्ट में पेश हुए हैं। इसी को लेकर वह Bihar आए। मालूम हो कि पश्चिम चंपारण जिले के मझौलिया थाना में साल 2020 में Manish Kashyap के खिलाफ मामला दर्ज किया गया था। मनीष पर चनपटिया विधायक उमाकांत सिंह से चुनाव के दौरान मारपीट और रंगदारी मांगने का आरोप है। इसी मामले में आज Manish Kashyap को बेतिया कोर्ट में पेश किया गया है। पुलिस की शिकायत पहुंची सीएम नीतीश के जनता दरबार में। आज Bihar के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार का जनता दरबार आयोजित किया गया, जिसमें मुजफ्फरपुर से एक महिला पहुंची, जिसने सीएम नीतीश से 2019 के केस की शिकायत करते पुलिस कर्मियों पर आरोप लगाया, जिसमें उस महिला ने बताया कि पुलिस के द्वारा उनके निजी जमीन पर कब्जा कर लिया गया है। सीएम नीतीश ने इस मामले को सुनते ही इसे तुरंत देखने का आदेश दिया। इसके अलावा जनता दरबार में एक अन्य फरियादी नीतीश कुमार के पास अपनी शिकायत लेकर पहुंचा और 2019 के केस की शिकायत की, जिसमें पुलिसकर्मियों पर आरोपियों से मिली भगत का आरोप लगाया गया है। इस आरोप के बाद सीएम ने संबंधित विभाग के पदाधिकारियों से सीधे फोन करके मामले को देखने को कहा। वहीं एक दूसरी महिला ने सरपंच पति पर गंभीर आरोप लगाए। सीएम नीतीश ने इस मामले में अधिकारियों को फोन करके कहा कि जल्दी दिखवाइए, काहे इतना विलंब होता है। टमाटर की कीमत को लेकर सहकारिता विभाग एक्शन में। टमाटर के ऊंचे भाव ने लोगों पर काफी असर डाला है। हालांकि अब Bihar सरकार के सहकारिता विभाग के द्वारा पहल कर एक योजना बनाई गई है, जिसमें टमाटर की खेती और उसकी मार्केटिंग को बढ़ावा दिया जाएगा। इसके लिए विभाग की ओर से तैयारियां भी शुरू कर दी गई हैं। बता दें कि इसकी शुरुआत मुजफ्फरपुर से हुई है, जहां प्राथमिक सब्जी सहकारी समिति सदस्यों को खेती के लिए सहायता प्रदान की जाएगी। बता दें कि इस संबंध में तिरहुत सब्जी प्रसंस्करण एवं विपणन सहकारी संघ लिमिटेड पूर्वी चंपारण के मुख्य कार्यपालक पदाधिकारी के द्वारा प्राथमिक सहकारी सब्जी समिति यानी कि पीवीसीएस के अध्यक्ष व प्रबंधक को पत्र लिखा गया है, जिसमें उन्होंने टमाटर की खेती करने वाले किसानों की सूची मांगी है। सूची के आधार पर ही किसानों को खेती के लिए पौधे, बाजार आदि की सुविधा उपलब्ध कराई जाएगी। पटना एयरपोर्ट पर मल्टी लेवल कार पार्किंग और कमर्शियल एरिया डेवलपमेंट का टेंडर जारी। पटना एयरपोर्ट पर इस वर्ष के अंत तक मल्टी लेवल पार्किंग व शॉपिंग कॉम्प्लेक्स चालू हो जाएगा। इसके विशाल सात मंजिला भवन का निर्माण पहले ही हो चुका है। वहीं अब एयरपोर्ट अथॉरिटी के द्वारा इनके डेवलपमेंट व पार्किंग शुल्क वसूली का टेंडर जारी कर दिया गया है। बता दें कि इस टेंडर को भरने के लिए एक महीने तक का समय दिया गया है और अगले माह में मध्य तक इसे खोला जाएगा। उसके बाद संवेदक को पार्किंग शुल्क वसूलने का सिस्टम विकसित करने और कमर्शियल एरिया में दुकान और दफ्तरों के निर्माण का विकास के लिए तीन महीने का समय दिया जाएगा। इसी वर्ष दिसंबर मध्य तक पटना एयरपोर्ट पर यह दोनों सुविधाएं चालू हो जाएंगी। बता दें कि मल्टी लेवल कार पार्किंग और कमर्शियल कॉम्प्लेक्स को सात मंजिला भवन 118 मीटर लंबा और 42 मीटर चौड़ा है। यह स्ट्रक्चर सात फ्लोर मिलाकर पैंतीस हजार वर्ग मीटर में फैला हुआ है। बारिश के बीच शिव भक्तों ने किया जलाभिषेक। आज सावन का पांचवा सोमवार है। ऐसे में आज Bihar की राजधानी पटना के मंदिरों में भक्तों की काफी भीड़ देखने को मिली। बारिश के बीच शिव भक्तों के द्वारा जलाभिषेक किया गया। बता दें कि इस दौरान एक तरफ जहां भक्तों के द्वारा भगवान शिव के नाम के जयकारे के नारे लगाए जा रहे थे, तो वहीं दूसरी ओर मंदिर प्रशासन की ओर से बाबा भोलेनाथ की भव्य आरती की जा रही थी, जिसे देख सभी श्रद्धालु के मन प्रफुल्लित हो उठे। इस दौरान मंदिर प्रशासन की ओर से श्रद्धालुओं की सुरक्षा सीसीटीवी कैमरे तथा कई सुरक्षा कर्मियों के द्वारा की गई। वहीं इस मौके पर कई मंदिरों में प्रशासन की ओर से भक्तों को पूजन सामग्री और Ganga जल भी वितरित किया गया। मंदिरों को रंग बिरंगी लाइटों और फूलों से सजाया गया है। बता दें कि आज के दिन की पूजा का खास महत्व होता है। ऐसा माना जाता है कि बाबा भोलेनाथ अपने भक्तों की सभी मनोकामनाएं पूर्ण करते हैं। मासिक परीक्षा में बेहतर करने वाले स्कूल बनेंगे अनुकरणीय। माध्यमिक शिक्षा निदेशालय की ओर से दी गई जानकारी के अनुसार राज्य के उन स्कूलों को चिन्हित किया जाएगा जो कक्षा नौवीं से बारहवीं तक की मासिक परीक्षा में बेहतर करते हैं। यह स्कूल राज्य भर के लिए अनुकरणीय विद्यालय की भूमिका में होंगे। वहीं जिन स्कूलों का मासिक परिणाम संतोषजनक नहीं रहेगा उस स्कूल की समीक्षा की जाएगी और संबंधित जिला शिक्षा कार्यालय विशेष ध्यान देकर उसे बेहतर करेंगे। मालूम हो कि कक्षा नौवीं से बारहवीं तक की पहली मासिक परीक्षा अक्टूबर में आयोजित की जाएगी और इसका परिणाम नवंबर में जारी किया जाएगा। इसके बाद स्कूलों की सूची तैयार की जाएगी, जिसमें जिन स्कूलों का परिणाम बेहतर होगा उन स्कूलों के दसवीं और बारहवीं के छात्रों को मैट्रिक और इंटर परीक्षा की विशेष तैयारी करवाई जाएगी। वहीं नौवीं और बारहवीं के वार्षिक परीक्षा की तैयारी बेहतर करवाया जाएगा। बता दें कि मासिक परीक्षा को लेकर Bihar बोर्ड की ओर से तारीख भी तय कर ली गई है, जिसमें जिन स्कूलों का परिणाम बेहतर होगा उन स्कूलों के दसवीं और बारहवीं के छात्रों को मैट्रिक और इंटर परीक्षा की विशेष तैयारी करवाई जाएगी। वहीं नौवीं और ग्यारहवीं के वार्षिक परीक्षा की तैयारी बेहतर करवाया जाएगा। बता दें कि मासिक परीक्षा को लेकर Bihar बोर्ड की ओर से तारीख भी तय कर ली गई है। पुलिस ने डेढ़ करोड़ की शराब की जब्त। Bihar में पूर्ण रूप से शराबबंदी है, लेकिन इसके बावजूद भी आए दिन हमें इनसे जुड़े मामले सुनने को मिलते रहते हैं। हालांकि उत्पाद विभाग की ओर से इन पर नकेल कसने के लिए जीतोड़ कोशिश की जा रही है, लेकिन इसके बावजूद भी कुछ खास असर देखने को नहीं मिल रहा, बल्कि शराब तस्कर आए दिन नए नए तरीके से शराब तस्करी करते पकड़े जाते हैं। बता दें कि ताजा मामला मोतिहारी का है, जहां गुप्त सूचना के आधार पर छतौनी थाना पुलिस के द्वारा कार्रवाई करते हुए चौदह चक्का ट्रक पर लदे लगभग डेढ़ करोड़ की विदेशी शराब बरामद की गई है। इसके साथ ही पुलिस के द्वारा दो तस्कर को भी गिरफ्तार किया गया है, जिससे फिलहाल पूछताछ की जा रही। वहीं तस्कर की मोबाइल को जब्त कर मुख्य सरगना को पकड़ने के लिए भी प्रयास जारी है।
सर्वजन दवा सेवन कार्यक्रम का जल्द होगा आयोजन। अपर निदेशक सह राज्य कार्यक्रम अधिकारी फाइलेरिया डॉक्टर परमेश्वर प्रसाद के द्वारा कहा गया है कि वर्ष 2027 तक फाइलेरिया उन्मूलन के लिए देश में अब एक साथ एमडीए यानी सर्वजन दवा सेवन कार्यक्रम का आयोजन किया जा रहा है। वहीं बहुत जल्द ही राज्य के 11 जिलों में आगामी एमडीए राउंड संचालित किया जाएगा। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि डॉक्टर परमेश्वर प्रसाद के द्वारा दी गई जानकारी के अनुसार पूरे देश भर में फाइलेरिया के कुल सात लाख छह हजार मरीज हैं, जिनमें से अठारह प्रतिशत मरीज अकेले Bihar के हैं। उन्होंने बताया कि राज्य में हाथी पांव के करीब एक दशमलव दो सात लाख मरीज हैं और हाइड्रोसिल के करीब अठारह हजार मरीज हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि फाइलेरिया एक मच्छर जनित रोग है। अस्पतालों के जहरीले पानी से निजात दिलवाने के लिए राज्य सरकार करेगी ये काम। राज्य के अस्पतालों का गंदा और जहरीला पानी सीधे शहर के नालों में न जाए, इसके लिए Bihar सरकार के स्वास्थ्य विभाग के द्वारा यह निर्णय लिया गया है कि अब जल्द से जल्द राज्य के सरकारी स्वास्थ्य संस्थानों में जल उपचार संयंत्र लगाए जाएंगे। बता दें कि ईटीपी लगाने को लेकर राज्य के मेडिकल कॉलेजों में कार्रवाई शुरू कर दी गई है। वहीं राज्य के इक्कीस मॉडल सदर अस्पतालों में यह सुविधा निर्माण के दौरान ही उपलब्ध हो जाएगी। बाकी पंद्रह सदर अस्पताल व अनुमंडल अस्पतालों में ईटीपी लगाए जाएंगे। बता दें कि इसके लिए Bihar medical services and infrastructure corporation limited की ओर से टेंडर जारी कर दिया गया है। इस बारे में राज्य स्वास्थ्य समिति के स्वास्थ्य विभाग सह कार्यपालक निदेशक सचिव संजय कुमार सिंह के द्वारा कहा गया कि जिन स्थानों में ईटीपी लगाए जाने हैं वह छह माह में कार्य पूरा होगा। हाजीपुर सीट पर उम्मीदवारी को लेकर चिराग पासवान का बयान। बीते दिन लोजपा रामविलास के राष्ट्रीय अध्यक्ष चिराग पासवान के द्वारा Bihar के खगड़िया में एक जनसभा को संबोधित करते हुए हाजीपुर सीट पर उम्मीदवारी को लेकर घोषणा करते हुए कहा गया कि सीट से वो या उनकी मां चुनाव लड़ेंगी। उन्होंने कहा कि पिता के निधन के बाद अपनों ने सहारा देने के बदले जख्म देने का काम किया है। हाजीपुर सीट उनके पिता की कर्मभूमि है, इसलिए लिहाजा इस सीट पर या तो वो या उनकी मां लड़ेंगी। दो हज़ार उन्नीस के चुनाव में जिस सीट पर लोजपा चुनाव लड़ी थी वह सभी सीटें हमारी प्राथमिकता है। इसके साथ ही उन्होंने मुख्यमंत्री नीतीश कुमार पर हमला बोलते हुए कहा कि वह सब कुछ की चिंता छोड़कर कभी बेंगलुरु तो कभी मुंबई के दौरे में लगे हुए हैं, इसलिए Bihar को परिवर्तन की जरूरत है। Rahul Gandhi की वापसी पर सुशील कुमार मोदी ने इन तीन बड़े नेता को बताया दुखी। कांग्रेस नेता Rahul Gandhi लोकसभा सदस्यता बहाल हो गई है, जिससे कि कांग्रेस काफी खुश है, लेकिन अब Rahul Gandhi को लेकर राजनीति शुरू हो गई है। दरअसल Rahul Gandhi की वापसी पर Bihar के पूर्व उप मुख्यमंत्री और राज्यसभा सदस्य सुशील कुमार मोदी के द्वारा एक बड़ा बयान दिया गया है। उन्होंने कहा कि Rahul Gandhi की वापसी से भले ही कांग्रेस खुश हो, लेकिन उनके सहयोगी दुखी हैं। उनके शरद पवार, नीतीश कुमार और ममता बनर्जी के नाम शामिल है। ये तीनों बड़े नेता Rahul Gandhi की वापसी से दुखी हैं। इसमें से सबसे ज्यादा दुखी नीतीश कुमार हैं, क्योंकि अब उनके सपने टूट गए हैं। वहीं दूसरी ओर बीजेपी के सांसद निशिकांत दुबे के द्वारा Rahul Gandhi की सदस्यता बहाल होने के बाद कहा गया कि चलो मनोरंजन वापस आ गया।
आज है Deepak chahar का जन्मदिन, डेब्यू में आठ विकेट लेकर मचाया था गदर। आज यानी कि सात अगस्त को टीम इंडिया के तेज गेंदबाज Deepak chahar का जन्मदिन है। ऐसे में आज वे अपना बत्तीसवां जन्मदिन मना रहे हैं। आपकी जानकारी के लिए बता दें कि यह एक ऐसे खिलाड़ी है जिनके नाम पर टी ट्वेंटी इंटरनेशनल में सर्वश्रेष्ठ बॉलिंग फिगर का रिकॉर्ड दर्ज है। उन्होंने 2019 में बांग्लादेश के खिलाफ सात रन देकर छह विकेट लिए थे, जिसके बाद उनकी एक अलग पहचान बनी। इसके अलावा Deepak chahar पुरुष टी ट्वेंटी में पहले हैट्रिक लेने वाले गेंदबाज हैं। इन्होंने रणजी ट्रॉफी में पदार्पण करते हुए 10 रन पर 8 विकेट चटकाए। दीपक ने घरेलू क्रिकेट में शानदार शुरुआत की थी और राजस्थान टीम की तरफ से 40 से ज्यादा विकेट लिए थे। आईपीएल में चेन्नई सुपर किंग्स की तरफ से खेलते हुए उन्होंने शानदार प्रदर्शन किया, जिसके बाद उन्हें नेशनल टीम में खेलने का मौका मिला। Deepak chahar ने टी ट्वेंटी में साल दो हज़ार उन्नीस में इंग्लैंड के खिलाफ डेब्यू किया था और वनडे में साल दो हज़ार अठारह में अफगानिस्तान के खिलाफ डेब्यू किया था। आईपीएल दो हज़ार उन्नीस में इन्होंने कुल बाईस विकेट लिए। बीते दिन हमारे द्वारा पूछे सवाल का आप लोगों में से बहुत लोगों ने जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिख कर दिया है। जिन्होंने हमारे द्वारा पूछे सवाल का जवाब दिया है उनके नाम है कमलेश शर्मा, मुटु रंगीला, गोनर शर्मा, रंजीत मिश्रा, भान प्रकाश मौर्य, अखिलेश यादव, उमेश ऋषिदेव, सदुल्लाह पलवी, मोहम्मद सकीर हुसैन, हलीश्वर कुमार, नौशद अंसारी, नंद कुमार सिंह, सदुल्लाह पलवी, अर्चना भारती, अनवर करीम खान। इसके साथ ही बढ़ते हैं आज के सवाल की और आज का सवाल है, आपके क्षेत्र में सब्जी के दामों में पहले की तुलना में गिरावट आई है या नहीं? अपना जवाब हमें हमारे कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं। आज के लिए इतना ही। Bihar के तमाम खबरों के साथ बने रहने के लिए देखते रहे Bihari news. और साथ ही अगर आप यूट्यूब से देख रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब करना और अगर आप फेसबुक से देख रहे हैं तो पेज को फॉलो करना ना भूलें। धन्यवाद।